Hello students and welcome back in Poonia English classes. कैसे हो? उम्मीद करता हूँ कि मेरी जो बनाई हुई वीडियोस है वो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आ रही होगी और आप उसका बेनिफिट उठा रहे होंगे। तो जैसा कि हमने प्रीवियस वीडियो में किया, जिसमें मैंने आपको बताया था कि भी use of by, by का यूज़ मीन्स के रूप में, साधन के रूप में होता है, ठीक है। अब यहाँ पर उसका यूज़ इन और एन, ऑन के साथ में किस प्रकार से डिफरेंट होता है उसको हमने उसके अंदर किया, क्योंकि मेन चीज़ वही है, वो तो सबको पता है कि by के साथ यूज़ होता है। By जो है वो मीन्स ऑफ ट्रैवल के रूप में यूज़ होता है। By के साथ में हम कोई noun यूज़ करते हैं तो कार, टैक्सी जिसके माध्यम से हम आते हैं हम उसका यूज़ करते हैं। पर अगर उसके लिए हमारे सामने उससे पहले adjective आ जाए या हमारे पास में उससे पहले कोई आर्टिकल भी आ जाए adjective से पहले, तो हम उसमें क्या यूज़ करेंगे। अगर हम कोई ओपन गाड़ी के अंदर आ रहे हैं, जैसे साइकिल है या जिसके ऊपर बैठ करके हम आते हैं और चारों तरफ से वो ओपन होती है, जैसे बाइक है, टू व्हीलर हम जिसको कह सकते हैं, अगर टू व्हीलर की बात किया जाए तो हम उसके लिए ऑन का यूज़ करते हैं। अब उसके साथ साथ में अब हमारे पास में एक और चीज़ आ गई आज हमारे पास में, वो है use of by and with. किसका? By and with. हम ये कह सकते हैं कि use of by and with, और इसी को आज हम डिफ्रेंशिएट करेंगे हमारे इस वीडियो के अंदर कि by किस लिए यूज होता है और with के किस लिए यूज होता है। कि with के परिप्रेक्ष्य के अंदर कई बार हम क्या करते हैं, इनका यूज करते हैं पर हमें पता नहीं होता कि हम किसके साथ में क्या यूज करें। मैं डायरेक्टली एक एग्जाम्पल के साथ में इसको कंटिन्यू करता हूं। अगर मैंने यहां पर लिखा कि हैमलेट was written Shakespeare. अब मैं फिर एक एग्जाम्पल और लिख रहा हूं, ठीक है, he was beaten a cane. फिर अगेन मैं सेम वापस से लिख रहा हूं कि he was beaten a teacher. अब इनमें क्या यूज किया जाएगा? मैं यहां कहूं कि he was written, Hamlet was written by Shakespeare, तो ठीक है भी शेक्सपियर के द्वारा लिखी गई है। और हमने पिछले उसमें वीडियो में किया था कि भी ये मीडियम, माध्यम किसी के द्वारा कोई काम किया जाता है तो हम उसके लिए by का यूज़ करते हैं, यानी कि माध्यम या मीडियम या किसी के द्वारा कोई काम किया जाए, क्योंकि by का मतलब ही क्या होता है, के द्वारा होता है, ठीक है। अब यहाँ पर है he was beaten a cane, अब वो केन के द्वारा पीटा गया तो क्या मैं by का यूज करूंगा या मैं with का यूज करूंगा? ये मेरे साथ में एक यहाँ प्रॉब्लम आती है, तो मैं कैसे इसको करूंगा? तो मैं यहाँ पर अगर यूज करता हूँ with तो क्वेश्चन रेज होता है, सर ऐसे कैसे हो गया, with कैसे आया? और मैं यहाँ पर करता हूँ सेम सेंटेंस है और टीचर है, मैंने by लिख दिया, तो सर अपनी मर्जी से तो कोई काम नहीं कर सकते। क्वेश्चन तो ये रेज होगा कि अब इसमें हम by का यूज़ करेंगे या with का यूज़ करेंगे। शेक्सपियर वाले में भी हमने by का यूज़ किया, तो क्यों किया, रीज़न क्या है इस चीज़ का, तो यही हमारे पास में आज देखने की बात है। देखिए, पहले इसको बताने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं कि अगर हमारे पास में कोई संजीव है, यानी कि लिविंग बीइंग कोई चीज़ आ रही है, सजीव यानी कि सजीव, नॉट संजीव, सजीव यानी कि लिविंग बीइंग, क्या चीज है, लिविंग बीइंग है, ये समझ लीजिए। तो लिविंग बीइंग के साथ by लगता है, ये इंपॉर्टेंट है, समझने वाली बात है कि अगर कोई लिविंग बीइंग है, ठीक है, तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, by का यूज करते हैं, ठीक है। और वो भी क्या है, किसी के द्वारा किए गए कार्य के लिए। किसके लिए, किसी के द्वारा, क्योंकि इसका मतलब ही क्या होता है, के द्वारा होता है, तो किसी के द्वारा किए गए कार्य के लिए, किसी के द्वारा किए गए कार्य के लिए हम क्या करते हैं, by का यूज करते हैं। तो इसीलिए मैंने क्या किया, Hamlet was written by Shakespeare लिखा मैंने यहाँ पे, क्योंकि शेक्सपियर के द्वारा काम किया गया था तो ये लिख दिया। अब यहाँ पर मैंने क्या किया, with लिखा और यहाँ टीचर मैंने लिखा। तो इसमें लिविंग बीइंग कौन है, देखिए शेक्सपियर लिविंग बीइंग था, टीचर लिविंग बीइंग है। तो जब लिविंग बीइंग आता है तो हम उसके साथ में क्या करते हैं, by का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं, by का यूज करते हैं, ठीक है। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। पर यहीं पर आप इस बात से तो आप समझ गए होंगे कि जब लिविंग बीइंग के साथ में हम किसका यूज कर रहे हैं, by का यूज कर रहे हैं, तो एक केन, केन का मतलब छड़ी, ठीक है। तो छड़ी क्या है, छड़ी है हमारे पास में नॉन लिविंग। छड़ी क्या है, नॉन लिविंग। तो ये बात आप समझ गए होंगे कि अगर हमारे पास में नॉन लिविंग बीइंग है, if we have non living being, क्या है हमारे पास में, नॉन लिविंग बीइंग है, ठीक है, we use, हम क्या यूज करते हैं, we use with. अगर नॉन लिविंग बीइंग है तो क्या यूज करेंगे, with का यूज करेंगे। और केन जो है वो क्या है, नॉन लिविंग बीइंग है, ये ध्यान रखना। जैसे हमारे पास में एग्जाम्पल है कि he Can see, या यह कह सकते हैं कि वी सी या ही सीज, ठीक है, आर आईज। तो मैं क्या यूज करूंगा, by का यूज करूंगा या with का यूज करूंगा, ये देखने वाली बात है। तो यहां पर मैं किसका यूज करूंगा, मैं यहां पर with का यूज करूंगा, क्योंकि आईज जो है human being non living being है, पर आईज जो है वो नॉन लिविंग के रूप में आती है, तो इसलिए मैं क्या करूंगा, मैं with का यूज करूंगा, क्योंकि ये नॉन लिविंग मानी जाती है। केन जो है वो क्या है, नॉन लिविंग है, तो इसलिए मैं इसका यूज करूंगा। अब यहां पर एक इंपॉर्टेंट बात और आती है, इतना आप समझ गए होंगे कि लिविंग बीइंग हो तो हम by का यूज करेंगे, नॉन लिविंग बीइंग है तो हम किसका यूज करेंगे, with का यूज करेंगे। नॉन लिविंग बीइंग यानी कि निर्जीव कोई चीज है, ठीक है, कोई भी निर्जीव है तो निर्जीव के साथ हम क्या यूज करते हैं, with का यूज करते हैं। I think it is clear in front of you. Now I have an important point for you. Note, एक इंपॉर्टेंट बात है, वो क्या है कि जब निर्जीव, अब निर्जीव के साथ में तो हम यूज क्या करते हैं, with का यूज करते हैं, पर जब निर्जीव साधन जो होता है, if we have any no living being but it is doing work as a living being, then we will use by. जब निर्जीव साधन सजीव कार्यकर्ता के समान कार्य करता है, अगर क्या है, जो निर्जीव साधन है वो सजीव कार्यकर्ता के समान कार्य करता है, तब by लगाते हैं। क्या करते हैं, by लगाते हैं। कि जब निर्जीव साधन सजीव कार्यकर्ता के समान कार्य करता है कोई चीज करने के लिए, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी क्या करती है, किसी को प्रकाश देती है, जलाती है, तो सजीव कार्यकर्ता के समान ये काम कर रही है, ठीक है। तो रोड्स are lighted, जो सड़कों को जो है वो रोशन किया जाता है, किसके द्वारा किया जाता है, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी। तो यहाँ पर हम क्या यूज करेंगे, by का यूज करेंगे, ठीक है, क्योंकि इसने सजीव के रूप में काम किया। जैसे एक एग्जांपल और देख लीजिए कि he was killed Lightning, he was killed lightning. अब लाइटनिंग ने क्या किया? काम किया, बिजली गिरी तो गिरी तो उसने क्या किया? किसी को मारा, ठीक है। तो ये जो लाइटनिंग है इसने किस रूप में काम किया? सजीव के रूप में काम किया। किस रूप में काम किया? सजीव के रूप में। तो मैं क्या यूज करूंगा? बाय का यूज करूंगा। दोबारा से समझ लीजिए कि जब निर्जीव साधन सजीव कार्यकर्ता के समान कार्य करता है, कोई भी निर्जीव है, इलेक्ट्रिसिटी निर्जीव है, लाइटनिंग जो है वो क्या है? निर्जीव है, परंतु ये क्या कर रही है? सजीव कार्यकर्ता के समान काम करती है, तब हम इसमें क्या करेंगे? बाय का यूज करेंगे। ये आपको इंपॉर्टेंट चीज़ है जो ध्यान रखनी है। उम्मीद करता हूं कि मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और ये आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट, बहुत उपयोगी सिद्ध होगी और आप इसे ज़रूर देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, ताकि मैं इसे आपको, मुझे भी कोई मोटिवेशन मिल सके और मैं आपको और ज़्यादा वीडियो आगे प्रोवाइड करवाता रहूं। Till then, good bye, thank you and have a nice day.